ये जो नोटिफिकेशन है दोस्तों आपको इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के जो वेबसाइट है वहां पे मिल जाएगा। नोटिफिकेशन ये है कि कोविड 19 महामारी सं, के संक्रमण के खतरे को देखते हुए इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय रायपुर के समस्त स्नातकोत्तर एवं पीएचडी के पाठ्यक्रम शैक्षिक सत्र 2020-21 में प्रवेश हेतु CET परीक्षा का आयोजन नहीं होने के कारण अभ्यर्थियों को प्रवेश हेतु निर्धारित शैक्षिक योग्यता की सहकारी परीक्षाओं में प्राप्त अंकों के आधार पर प्रवेश प्रदान किए जाने के संबंध में CET परीक्षा की निर्देशिका उल्लेख्य नियमों को निम्नानुसार संशोधन को अनुमोदन प्रदान किया जाता है। तो पहला नियम यह है कि शैक्षिक सत्र 2020-21 में स्नातकोत्तर एवं पीएचडी परीक्षा प्रवेश हेतु पात्रता परीक्षा का आयोजन नहीं किया जाएगा। मतलब कोई भी एग्जाम नहीं होगा, एमएससी के लिए हो चाहे पीएचडी के एडमिशन के लिए। दूसरा यह है कि स्नातकोत्तर उपाधि में विभिन्न विभागों में प्रवेश हेतु स्नातक में प्राप्त उच्च ओसीपीजी के आधार पर प्रवेश दिया जाएगा। मतलब जो एमएससी है वहां एडमिशन के लिए आपको जो आपका बीएससी का ओसीजीपी है उसके आधार पर प्रवेश दिया जाएगा। दूसरा यह है कि एक समान ओसीपीजी होने पर की स्थिति में अधिक उम्र की को वरीयता प्रदान की जाएगी। मतलब अगर दोनों का दो स्टूडेंट है उनका दोनों का ओजीपी एक समान है तो इसमें जिसका उम्र ज़्यादा होगा उसको ज़्यादा प्राथमिकता दिया जाएगा। मतलब ड्रॉपर वाले होंगे उनको ज़्यादा प्राथमिकता दिया जाएगा। तीसरा नियम यह है कि सॉरी चौथा नियम यह है कि उम्र भी समान होने की स्थिति में, अगर उम्र भी समान उम्र भी एक, एक समान की स्थिति है तो बारहवीं के कक्षा के प्राप्तांक, वो चाहे वो पीसीएमबी वाले हो या एग्रीकल्चर वाले हो, उसके आधार पर प्रवेश दिया जाएगा। ठीक है, फिर नेक्स्ट नियम है यदि बारहवीं कक्षा भी प्राप्तांक एक समान है तो उस स्थिति में दसवीं कक्षा के प्राप्त प्राप्तांक के आधार पर प्रवेश दिया जाएगा। अगर बारहवीं भी के जो नंबर है वो भी सेम है तो दसवीं के जो नंबर रहेंगे उसके आधार पर प्रवेश दिया जाएगा। ठीक है, फिर अगर पीएचडी के प्रवेश हेतु जो स्नातकोत्तर है मतलब एमएससी है उसका ओजीपी के आधार पर प्रवेश दिया जाएगा। मतलब अगर पीएचडी में एडमिशन लेना है तो एमएससी का जो ओसी ओसी पीजीए है उसके आधार पर प्रवेश दिया जाएगा। ठीक है, अगर स्नातक का मतलब एमएससी पर भी ओसीपी समान होने की स्थिति में अधिक उम्र वाले को प्राथमिकता दिया जाएगी। मतलब एमएससी का जो ओसीपीजी है एक समान होगा तो यहाँ पे जो अधिक उम्र वाले हैं उनको प्राथमिकता दिया जाएगा। फिर नेक्स्ट है कि उम्र भी समान होने की स्थिति में जो स्नातक मतलब जो बीएससी है उसका ओसीबी के ओसी पीजी के पीजी के आधार पर प्रवेश दिया जाएगा। और अगर स्नातक के भी प्राप्त एक समान है तो इसमें बारहवीं कक्षा के जो उच्च प्राप्तांक है उसको प्राथमिकता दिया जाएगा। और जो बाकी जो नियम रहेंगे वो विगत मतलब पहले से जो लागू हुआ रहा है वही रहेगा। ठीक है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you, thank you for watching.